अबस्कार स्वागत है आपका विहारी नूज में में रतन सेन भारती अज हम बात करेंगे केंद सरकार की तरफ से जारी कियेगा वाट्सअप और फेस्बुक को लेकर एक नई गाइड लाइन के बारे में हो रहे है वाइरल ख़वर के बारे में किंद सरकार ने सोसल मीडिया मंच पर जारी होने वाले समगरी के प्रती कमपनियों की जिम्यदारी और जबाब देहिताई करने के लिए IT नियम जारी किये थे जो कि 25 मई से परवावी हो गए हैं हलाकि नए नियमों को लेकर अब किंद सरकार और सोसल मीडिया कमपनियों में त अब कवजातें कि सोशल मीडिया में एक viral message में यह दावा किया जा रहा है कि भारत सरकार दोआरा अब नए संचार नियम के तहथ सोशल मीडिया और phone call पर निगराने रखी जाएगी इसी दावे को लेकर किन्सरकार की तरफ से कहा गया है की उसने लोगों के सोचल मीडिया पोस्ट या फोन कॉल पर नजर रखने के अधिकार वाले कोई भी नियम नहीं मनाया है कि इन सरकार के दावेवाले कई तथियों और गलत पोस्ट की जाच करने वाली एजनसी प्रेस इन्फॉर्मेशन वीरो यानि कि PIV की तरफ से फैट चेक टीम ने इस मैसेज को पूरी तरह से फरजी करार दिया है PIV की तरफ से कहा गया है कि यह दावा पूरी तरह से फरजी है भरत सरकार की तरफ से इसा कोई भी नियम लागू नहीं किया गया इसके अलावा सरकार ने किसी भी फरजी और एस्परस्ट जनकारी को फॉर्वर्ट ना करने की सलाह दी है अगर जान लेते हैं वो कौन सा मैसेज है जो की बहुत तीजी से वाइरल हो रहा है जो मैसेज वाइरल हो रहा है उसमें कहा जा रहा है कि वाटसप और फेस्बुक के लिए नए संचार नियम लागू होंगे सभी calls को record किया जाएगा, सभी call recording को सरकार सहेज कर रखेगी WhatsApp, Facebook, ट्यूटर और सभी social site पर भी सरकार नजर रखेगी Message के मुताविक जो भी इस बात से बागी ना हो उसे जरूर बताए Message में यह भी कहा गया है कि आपके ओपकरन मंत्राले प्रनाली से जुड़े होंगे कभी social site चलाना चाहिए, इस viral message में यह भी लिखा गया है कि राजनीती या मजूदा इस हीती पर सरकार या परधार मंत्री से जुड़े को भी post या video share ना करें इस समय किसी भी राजनीती या धार्मिक मुद्दे पर संदेश लिखना या भेजना अपराध है ऐसा करने पर बीन अबारंट की गरफतारी हो सकती है साथ ही यह भी कहा गया है कि पुलिश नोटिफिकेसन जारी करेगी फिर साइवर क्राइम के तहत कारवाई की जाएगी मेसेज में उन लोगों को भी अगाह किया गया है जो वाटसअप ग्रूप पर है इसमें कहा गया है कि आप सभी सम्मों के सदस ग्रूप एड्मिन इस बात पर विचार करें साथान रहें कि गलत संदेश न भेज़ें किर्पिया इसे साजह करें पी आईवी के तरब से इस बाइरल मेसेज को ऐसे समय में फरजी करार दिया गया है जब देश में फेस्बुक ट्यूटर और वाट्सअप पर यूजर की प्राइवेसी को लेकर बड़ी बहस जारी है गुरुवार को इंफॉर्मेशन और टेक्नोजी मनिस्टर रिविशंकर परसाद ने कहा कि वाट्सअप यूजर्स को नए सोसल नियमों से डरने को कोई जरूवत नहीं है उनका कहना है कि यह नियम इन तमाम प्रेटफॉर्म के गलत प्रियोग को रोकने के लिए तयार किया गया उन्होंने कहा कि नए नियमों के तहत यूजर्स के पास सिकायत निवारन के लिए एक मजबूत तंत्र होगा केंद सरकार के तरफ से 25 फरवरी को नए डिजिटल नियमों की घोशना की गई थी इन नियमों के तहत ट्विटर, फेस्बुक, इंस्टाग्राम और वाटसप जैसे बड़े सोसल नेटवर्किन प्लेटफॉर्म को सुरच छा के अतरिक्त उपाय करने की जरुवत होगी इसमें मुख्य अनुपालक अधिकारी नोडल अधिकारी और भारत इस्तित सिकायत अधिकारी की नियुक्ति जैसे उपाय सामिल है सरकार ने सोसल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिए नए नियम बनाये हैं इसमें देश के 50 लाग से ज्यादा यूजर्स है वाटसअप ने सरकार के नए डिजिटल नियमों को दिल्ली हाई कोर्ट में चुनावती दी है जिसके एक दिन बाद सरकार की यह परतिक्रिया सामने आई है वाटसअप का कहना है कि औरिजनल मैसेज तक पहुँच महया कराने से उर्जर की प्राइवेसी खत्रे में पढ़ सकती है तो एक तरह से हम करने कि सोचल मीडिया पर जो वाइरल हो रही ख़वर जिसमें यह कहा जा रहा है कि सोचल साइट और हमारे फोन कॉल्स को किन सरकार ट्रेपिंग कर रहे है यानि कि उसे अपने पास जमा कर रही है और बाद में किसी भी तरह से उसे कारवाई की जा सकती है यह पुरी तरह से गलत सावित हुआ है प्याइबी ने इसे पुरी तरह से फर्जी करार दिया है तो ऐसे फोन कॉल्स और इस तरह के मैसेज को लेकर आप ध्यार ना दे बिहार और बिहार से जुड़ो ही और भी ऐसे इंग खबरों के लिए बने रहे हैं बिहारी नियोज के साथ मुझे दिर जी अजाजत धन्यवाद